दोस्तों, अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तब तक हमारे वॉलेट में अप्रैल माह का कमीशन नहीं आया, यानी कि ई-मित्र का कमीशन अभी तक हमारे वॉलेट में नहीं आया है। ये वीडियो पहले मैं इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आपको सही तरीके से समझ में आए। आप वॉलेट का बैलेंस देख सकते हो, चौदह सौ पचहत्तर रुपये सैंतालीस पैसे हैं और यहाँ पर आप हमारे सिक्योरिटी वॉलेट का भी बैलेंस चेक कर सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पर जो अप्रैल माह का हमारा कमीशन बन रहा है वो आप यहाँ पर देख सकते हो, सत्रह सौ पचास रुपये हमारा अप्रैल माह का कमीशन बन रहा है। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये कमीशन बिना चिरंजीवी योजना की है, यानी कि चिरंजीवी योजना में हमने जितने भी रजिस्ट्रेशन किए हैं उनका कमीशन इसमें शामिल नहीं किया गया है, बिना चिरंजीवी योजना का ये कमीशन है। तो इसके अलावा अगर कोई भी पैसा आता है तो वो हम चिरंजीवी योजना का कमीशन समझ सकते हैं। तो अभी आपने टोटल देख लिया है कि हमारे वॉलेट में कितना बैलेंस है, सिक्योरिटी वॉलेट का कितना बैलेंस है, इसके साथ ही हमारा जो कमीशन बन रहा है वो कितना है। अभी चलिए हम इस वीडियो को आगे ले चलते हैं और जहां पर हमारा कमीशन आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा कमीशन आ चुका है, आज ई-मित्र का कमीशन आ चुका है। तो इस कमीशन को देखकर ही आप समझ गए होंगे कि कौन कौन सा कमीशन आया। चलिए मैं आपको वॉलेट डिटेल में ले चलता हूं और वहां पर दिखा देता हूं। जब आप यहां पर वॉलेट डिटेल्स में आएंगे तो आप यहां पर देखेंगे कि आपके सिक्योरिटी वॉलेट का पैसा यहां पर दिखाया जा रहा है। इसका मतलब ये है कि आपको आपका सिक्योरिटी वॉलेट का पैसा नहीं मिला है, किसी भी ई-मित्र धारक के कमीशन में सिक्योरिटी वॉलेट का पैसा नहीं आया है, जो कि ज़्यादातर ई-मित्र धारक चाह रहे थे कि उन्हें इस मुश्किल घड़ी में सिक्योरिटी वॉलेट का पैसा मिले, तो हमें हमारा सिक्योरिटी वॉलेट का पैसा नहीं मिला है। इसके साथ ही दूसरी बात करें तो हमें चिरंजीवी योजना का कमीशन भी नहीं मिला है, जो कि एक बहुत ही बुरी खबर है। ई-मित्र धारक अपनी जान का जोखिम लेकर इस मुश्किल हालात में काम कर रहे हैं तो उनको कमीशन तो देना चाहिए था ताकि वो आगे काम कर सके। अभी तक सभी ई-मित्र धारक अप्रैल माह में बिल्कुल फ्री में काम कर रहे थे। वो इस आस में थे कि उन्हें चिरंजीवी योजना का कमीशन मिलेगा तब वो अपनी दुकान का किराया भरेंगे और अपने बिजली का बिल भी भरेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, कमीशन नहीं मिला। जिस तरीके से जन आधार कार्ड का कमीशन हमारा अभी तक अटका हुआ है उसी तरीके से ये कमीशन भी अटक गया है। ये सभी ई-मित्र धारक को आशा थी कि इस माह में ये कमीशन आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। तो अब सभी ई-मित्र धारक के मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये कमीशन आएगा कब। तो ये राम भरोसे है, जब भी इसकी कोई भी सूचना आएगी तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। अभी इसका कोई भी पता नहीं है कि ये कमीशन कब आएगा। बाकी आपकी इसके बारे में क्या राय है कमेंट में जरूर बताइए। साथ ही मैं आपको एक जरूरी सूचना देना चाहता हूं, अगर आप एक ई-मित्र धारक है तो आपके कहीं भी नजदीकी कोरोना वैक्सीन लग रही है तो आप जाकर बिना रजिस्ट्रेशन के कोरोना वैक्सीन लगा सकते हैं। ई-मित्र धारकों को बिना रजिस्ट्रेशन के कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है और अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो बहुत ही अच्छी बात है, आप जाकर वैक्सीन लगवा लीजिए। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आप एक ई-मित्र धारक है तो चाहे आपकी उम्र जो भी हो आप वैक्सीन लगवा सकते हो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। उम्मीद करता हूं जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो कमेंट में जरूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों।